हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का MJT Education में। दोस्तों आज है 7 मई। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे 7 मई 2021 के Current Affairs के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, पूरी वीडियो डिटेल में आपको समझाई गई है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, आने वाली सभी वीडियोज का नोटिफिकेशन पाइए। इस वीडियो की पीडीएफ फाइल डिटेल क्विज के साथ आपको मिल जाएगी हमारे एप्लीकेशन MJT ऐप पर। डिटेल पीडीएफ भी प्रोवाइड की जाती है और वन लाइनर के रूप में भी प्रोवाइड की जाती है, तो दोनों ही टाइप की पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हो। MJT app Google Play Store से डाउनलोड कीजिए। चलिए अब बात करते हैं लास्ट डे के क्वेश्चंस की। लास्ट डे का हमारा पहला क्वेश्चन था आपसे, प्रसिद्ध बैडमिंटन खिलाड़ी मिशेल ली का संबंध किस देश से है? तो ये है कनाडा की। विश्व अस्थमा दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मई महीने के पहले मंगलवार को मनाया जाता है। दोनों ही क्वेश्चंस के बारे में काफ़ी लोगों ने करेक्ट आंसर किया था और डिटेल में आंसर किया था। आप सभी लोग ऐसे ही डिटेल में आंसर किया करो। चलिए बात करते हैं आज के दिन के पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने गोपबंधु संपादिका स्वास्थ्य बीमा योजना शुरू की? तो दोस्तों अभी हाल ही में ओडिशा राज्य सरकार ने गोपबंधु संपादिका स्वास्थ्य बीमा योजना लॉन्च की है। ये गोपबंधु संपादिका स्वास्थ्य बीमा योजना के तहत दोस्तों पत्रकारों को सम्मानित किया जाएगा। किसे? पत्रकारों को। तो ये पत्रकारों के लिए योजना है। इसके तहत ओडिशा राज्य में जो अभी पैंसठ सौ से ज़्यादा पत्रकार काम कर रहे हैं उनको पुरस्कृत किया जाएगा। उनको दोस्तों कोविड योद्धा, कोविड वॉरियर घोषित किया गया है और कोविड वॉरियर के तहत प्रत्येक पत्रकार को 2 लाख रुपए तक का स्वास्थ्य बीमा प्रोवाइड कराया जाएगा। यानी अगर वो कोविड नाइन्टीन से पीड़ित होते हैं तो 2 लाख रुपए तक का इलाज भी कराया जाएगा। साथ ही साथ अगर ड्यूटी करते समय उनकी कोविड नाइन्टीन से मृत्यु हो जाती है तब फिर उनके परिवार वालों को 15 लाख रुपए की वित्तीय सहायता यानी फाइनेंशियली हेल्प की जाएगी इस योजना के तहत। तो उड़ीसा राज्य सरकार ने ये योजना शुरू की है, गोपबंधु संबतिका स्वास्थ्य बीमा योजना। क्लियर? अच्छा, अभी कुछ दिन पहले ही कोविड वॉरियर घोषित किया था पत्रकारों को उड़ीसा राज्य सरकार ने। उड़ीसा आया है, मैप में देखिए उड़ीसा है कहाँ पर, ये रहा उड़ीसा। भुवनेश्वर यहाँ की है राजधानी। नवीन चंद्र पटनायक जी दोस्तों यहाँ के हैं करंट टाइम पर चीफ मिनिस्टर, जो कि हैं बीजू जनता दल पार्टी से। अच्छा, बीजू जनता दल पार्टी से ये चीफ मिनिस्टर हैं। ये लगातार पांचवीं बार सीएम बने हुए हैं उड़ीसा के। गवर्नर हैं प्रोफेसर गणेशी लाल। नंदनकानन वन्यजीव अभ्यारण्य, सिमलीपाल अभ्यारण्य और चंदका हाथी विहार, ये है उड़ीसा में ही। उड़ीसा अपना बॉर्डर किससे किससे शेयर कर रहा है? ये अपना बॉर्डर दोस्तों पश्चिम बंगाल से शेयर करता है, झारखंड से शेयर करता है, छत्तीसगढ़ से और इधर आंध्र प्रदेश से शेयर करता है। उड़ीसा में ही है दोस्तों चिल्का झील। चिल्का झील खारे पानी की भारत की सबसे बड़ी झील है और चिल्का झील में ही अभी डॉल्फिन मछलियों की काउंटिंग की गई थी और पाया गया कि पिछले एक वर्ष में ये जस्ट डबल हो गई हैं। कितना डबल हो गई हैं डॉल्फिन मछलियों की संख्या, ठीक है। और यहीं पर दोस्तों एक बालासोर टेस्ट फायर रेंज है जहां पर डीआरडीओ अक्सर अपने मिसाइल की टेस्टिंग वगैरह किया करता है, ठीक है। चांदीपुर टेस्ट फायर रेंज।
और क्या है? और एक द्वीप है यहीं पर, उड़ीसा के पास में ही एक द्वीप है व्हीलर द्वीप, जिसका नाम अब चेंज करके एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप कर दिया गया है। उड़ीसा की स्थापना दोस्तों हुई थी 1 अप्रैल 1936 को, जब ये बंगाल और बिहार से अलग हुआ था। तो इसी वजह से 1 अप्रैल को हम लोग क्या मनाते हैं? उड़ीसा स्थापना दिवस या उत्कल दिवस, ठीक है, उत्कल दिवस याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। अच्छा, उड़ीसा हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस कौन है? तो चीफ जस्टिस हैं दोस्तों एस मुरलीधर। कौन है? एस मुरलीधर हैं यहाँ के चीफ जस्टिस इस हाई कोर्ट के, उड़ीसा हाई कोर्ट के। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में किस राज्य ने पर्वत धारा योजना शुरू की? तो पर्वत धारा योजना शुरू की है दोस्तों हिमाचल प्रदेश ने। किसने? हिमाचल प्रदेश ने। अच्छा, ये पर्वत धारा योजना के तहत क्या होगा? इस योजना के तहत दोस्तों जो प्राकृतिक जल संसाधन है उनका संरक्षण किया जाएगा, जैसे कि तालाब हो गए, झील हो गए, नदियां वगैरह हो गई, इनके पानी को संरक्षित किया जाएगा, रोका जाएगा और अगर उनका कायाकल्प चेंज करना है, सौंदर्यीकरण करना है तो वो भी कराया जाएगा। तो इस वजह से इस योजना के तहत कुल मिला जुला कर 20 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। ये योजना अभी हिमाचल प्रदेश के 10 जिलों में शुरू की गई है। क्लियर? पर्वत धारा योजना। अब आया है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश के बारे में कुछ पॉइंट दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट याद रखना है। एक तो ये ई कैबिनेट शुरू करने वाला पहला राज्य था, ठीक है, पहला राज्य ई कैबिनेट, यानी कि अपने कैबिनेट का पूरा का पूरा प्रोसेस जो है वो पेपरलेस कर दिया था। इसके साथ ही ई पंचायत पुरस्कार पाने वाला भी पहला राज्य बना था। ई पंचायत पुरस्कार 2020 से शुरू किया गया और 2020 में इसे विजेता घोषित किया गया था। हालांकि 2021 का ई पंचायत पुरस्कार किसे मिला है? यूपी को मिला है, उत्तर प्रदेश को मिला है। इसके साथ ही हिमाचल प्रदेश ई परिवहन सुविधा भी शुरू करने वाला पहला राज्य है। तो ये तीन पॉइंट आपको याद रखने चाहिए। हिमाचल प्रदेश से स्टैटिक जानिए, ये रहा हिमाचल प्रदेश मैप में। राजधानी है इसकी शिमला। यहाँ के करंट टाइम पर चीफ मिनिस्टर हैं बीजेपी पार्टी से जयराम ठाकुर जी। बंडारू दत्तात्रेय यहाँ के हैं गवर्नर। शिकारी देवी अभ्यारण्य दोस्तों हिमाचल प्रदेश में ही है। और हिमाचल प्रदेश अपना बॉर्डर किससे किससे शेयर करता है? हिमाचल प्रदेश अपना बॉर्डर लद्दाख से, लद्दाख एक यूनियन टेरिटरी है, जम्मू कश्मीर से, जम्मू कश्मीर भी यूनियन टेरिटरी है, और पंजाब से, हरियाणा से, उत्तराखंड से और उत्तर प्रदेश से भी शेयर करता है अपना बॉर्डर हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश दोस्तों अभी हिमाचल प्रदेश स्थापना दिवस मनाया गया था। कब मनाया गया था? हिमाचल प्रदेश स्थापना दिवस। एक्चुअली में ये 15 अप्रैल 1971 को दोस्तों 18वें भारतीय राज्य के रूप में स्थापित हुआ। भारत का 18वां राज्य बना था। इसके पहले ये यूनियन टेरिटरी ही था, केंद्र शासित प्रदेश ही था। क्लियर। हिमाचल प्रदेश से दो झीलों को मैंने आपको याद कराया था, चंद्रताल और सूरजताल। तो चंद्रताल और सूरजताल नाम की दो झीलें हैं यहाँ पर, याद रखना आपको। हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस कौन है? वो हैं लिंगप्पा नारायण स्वामी। कौन है? लिंगप्पा नारायण स्वामी है यहाँ के चीफ जस्टिस। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, हाल ही में किस बैंक ने हेल्थ केयर के लिए पचास हजार करोड़ रुपए की टर्म लिक्विडिटी सुविधा की घोषणा की? तो अभी हाल ही में आरबीआई ने, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने, भारतीय रिजर्व बैंक ने दोस्तों पचास हज़ार करोड़ रुपए की टर्म लिक्विडिटी सुविधा की घोषणा की है। किस लिए की है? इस कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के तहत अगर कोई रोगी को, किसी मरीज को आवश्यकता पड़ती है तो वो इंस्टेंट लोन ले सके बैंकों से। इस वजह से ये टर्म लिक्विडिटी सुविधा की घोषणा की है। बहुत ध्यान से समझिएगा इस क्वेश्चन को, बहुत ज़्यादा आप कंफ्यूज हो सकते हो। ये क्वेश्चन देखिए, आरबीआई ने क्या किया है, पचास हज़ार करोड़ की जब टर्म लिक्विडिटी सुविधा की घोषणा कर दी है तो अब आरबीआई ऐसा तो है नहीं कि हम लोग आरबीआई से लोन ले लेंगे, क्योंकि आरबीआई जो है ये बैंकों का बैंक है, ये ग्राहकों का बैंक नहीं है, ये बैंकों का बैंक है, ठीक है। ग्राहकों का बैंक क्या होता है? ग्राहकों का बैंक जैसे आप लोग ये पब्लिक सेक्टर के बैंक सुनते हो, प्राइवेट सेक्टर के बैंक सुनते हो, जैसे फॉर एग्जांपल पब्लिक सेक्टर में S B I, P N B वगैरह हो गया, बैंक ऑफ बड़ौदा वगैरह हो गया। प्राइवेट सेक्टर में आप सुनते हो H D F C, I C I C I bank, Yes bank, Axis bank, ये सब वगैरह। तो ये सभी जो बैंकें हैं ये कस्टमर की बैंकें हैं, ये हम लोगों की, आम नागरिकों की बैंकें हैं। लेकिन इन बैंकों के द्वारा भी बैंकिंग की जाती है और वो बैंकिंग की जाती है आरबीआई से। तो आरबीआई जो है वो बैंकों का बैंक है। तो अब आरबीआई ने पचास हज़ार करोड़ की टर्म लिक्विडिटी की सुविधा की घोषणा की है। तो अब इसके तहत ये होगा कि यानी कि ये जो बैंकें हैं ये पचास हज़ार करोड़ रुपए तक ले सकेंगी आरबीआई से और उन पैसों का, उन रुपयों को ये कस्टमर के बीच बांट सकेंगी, क्योंकि इस टाइम पर लोन भी जल्दी नहीं मिल रहा था। तो ऐसे में लोन प्रोवाइड किया जा सके, ग्राहकों को आसानी से लोन मिल सके, इस वजह से आरबीआई ने सामने आकर के ये घोषणा की है कि वो पचास हज़ार करोड़ तक की टर्म लिक्विडिटी की सुविधा लॉन्च कर रही है और जो बैंकें हैं ये कस्टमर को लोन दे सकती हैं। कब तक दे सकते हैं? इकतीस मार्च 2022 तक, ठीक है। और ये जो सबसे बड़ी बात यही है कि ये जो पैसा दिया जाएगा ये रेपो रेट पर दिया जाएगा। रेपो रेट क्या होता है, रिवर्स रेपो रेट क्या होता है, बहुत बार मैं आपको बता चुका हूँ। देखिए, रेपो रेट वो होता है कि अगर जब अल्पकाल के लिए, थोड़े समय के लिए बैंक के जब पैसा उधार लेती हैं आरबीआई से, तो उनको जो इंटरेस्ट देना पड़ता है, यानी जिस रेट पर पैसे उधार लेती हैं तो उस रेट को कहा जाता है रेपो रेट। इसके विपरीत अगर बैंक के अपना पैसा जमा कर रही हैं आरबीआई के पास, तो उनको जो इंटरेस्ट मिलता है उसे रिवर्स रेपो रेट कहते हैं। तो ये जो पचास हज़ार करोड़ का टर्म लिक्विडिटी सुविधा शुरू किया है आरबीआई ने, ये रेपो रेट पर ही शुरू किया है, यानी इसके लिए कोई एक्स्ट्रा चार्ज नहीं लग रहा है। रेपो रेट कितना है जी? रेपो रेट है 4.00% इस टाइम पर। आरबीआई ने पिछले तीन बार से इसको यथावत रखने की घोषणा की है, यानी बढ़ाने की घोषणा नहीं की है। रिवर्स रेपो रेट कितना है? 3.35%। याद रखना है, रिवर्स रेपो रेट हमेशा रेपो रेट से कम होगा, ठीक है, क्योंकि आरबीआई को भी तो कमाई करनी है। अगर वो ज़्यादा इंटरेस्ट दे देगा लेने के मुकाबले तो फिर कमाएगा कैसे। चलिए अगला देखते हैं। आरबीआई के बारे में बेसिक जानकारी तो आप लोग जानते ही हो, रोज ही बताता हूँ। अगला, हाल ही में भारत और किस देश के बीच 10 वर्षीय रोड मैप का अनावरण किया गया? तो अभी हाल ही में इंडिया और ब्रिटेन के बीच 10 वर्षीय एक रोड मैप का अनावरण किया गया। अब रोड मैप का मतलब रोड मत समझिएगा, एक प्रकार से कहें तो 10 वर्षों का एक ब्लूप्रिंट तैयार किया गया है कि कैसे कैसे दोनों देशों के बीच में रिलेशन रहेंगे, अगले 10 वर्षों में क्या-क्या डील्स होंगी, ठीक है, इन सब पर बात हुई है। तो अभी हाल ही में जो यूके के प्राइम मिनिस्टर हैं बोरिस जॉनसन और जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं नरेंद्र मोदी जी, इन दोनों के बीच में वर्चुअल कॉन्फ्रेंस हुई, वर्चुअल समिट हुई, तो उसी में ये डिसीजन लिया गया। साथ ही साथ जो ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर हैं बोरिस जॉनसन, इन्होंने 1 बिलियन यूरो, कितना, 1 बिलियन यूरो को इंडिया यूके व्यापार में, इंडिया यूके ट्रेड में इन्वेस्ट करने की घोषणा की है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आपको याद रखना है। दोनों देशों के बीच में 2030 तक, यानी जैसा कि मैंने आपको बताया अगले 10 वर्षों तक द्विपक्षीय बायलैटरल ट्रेड के लिए को दोगुना करने का लक्ष्य भी रखा गया है, डबल किया जाएगा, ठीक है। कुल 10 समझौते पर हस्ताक्षर हुए हैं। चलिए अब आया है यूके, तो आपको दिखाते हैं वर्ल्ड मैप में यूके है कहाँ पर। सबसे पहले देखिए वर्ल्ड मैप में ये रहा हमारा प्यारा भारत। यहाँ से आएंगे हम लोग यूरोपीय महाद्वीप में, यूरोपियन कॉन्टिनेंट में। तो इस साइड आ जाइए, यहाँ पर आपको इतना सा अलग सा पार्ट दिख रहा है, ये हुआ एक प्रकार का द्वीप, और इस द्वीप को कहते हैं हम लोग ब्रिटिश आइसल्स, यानी ब्रिटिश द्वीप, ठीक है। अब देखिए इतना समझिए आप, और अंदर आइए थोड़ा सा, देखिए यहाँ पर आयरलैंड आपको दिख रहा है, आयरलैंड में भी यहाँ पर एक निशान बना हुआ है, ये है नॉर्थ आयरलैंड। नॉर्थ आयरलैंड से लेकर के ये इतना पार्ट अगर हम लोग ले लेंगे तो ये होता है दोस्तों यूनाइटेड किंगडम, यूनाइटेड किंगडम। अब इसी में तीन देश हैं, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर है इंग्लैंड, इंग्लैंड के बाद यहाँ पर है दोस्तों स्कॉटलैंड, और यहाँ पर है वेल्स, वेल्स और स्कॉटलैंड। इन तीनों देशों को जोड़ करके केवल और केवल अगर इन तीनों देशों की अगर बात की जाए तो वो हो जाता है ब्रिटेन। क्या होता है? ब्रिटेन। और यहाँ पर अगर नॉर्थ आयरलैंड को भी अगर हम लोग ले लेंगे तो ब्रिटेन प्लस नॉर्थ आयरलैंड हो जाएगा यूनाइटेड किंगडम, ठीक है, यूनाइटेड किंगडम। ये सभी देश कोई डिसीजन लेना होता है, कोई डील करनी होती है, सब एक साथ ही रहते हैं। इस वजह से चाहे हम लोग ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर कहें बोरिस जॉनसन, चाहे यूके के प्राइम मिनिस्टर कहें बोरिस जॉनसन, चाहे कहें इंग्लैंड के prime minister Boris Johnson. Okay, यहाँ की करेंसी क्या होती है? करेंसी होती है दोस्तों पाउंड स्टर्लिंग, दुनिया की सबसे महंगी करेंसी पाउंड स्टर्लिंग। राजधानी है लंदन। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसने चेकमेट कोविड पहल शुरू की? तो अभी हाल ही में चेकमेट कोविड पहल शुरू की है ए आई सी एफ ने, ऑल इंडिया चेस फेडरेशन ने शुरू की है चेकमेट कोविड पहल। इसके तहत क्या होगा? इसके तहत दोस्तों जो चेस से, जो शतरंज से संबंधित जो स्टाफ हैं, जो खिलाड़ी हैं, जो भी मेंबर्स हैं उनको कोविड की, कोविड नाइन्टीन के टाइम पर हेल्प की जाएगी। अगर वो कोविड नाइन्टीन से पीड़ित होते हैं या फिर वो उनकी मृत्यु हो जाती है तब भी उनकी हेल्प की जाएगी। और ना सिर्फ फाइनेंशियल हेल्प की जाएगी बल्कि अगर वो बीमार पड़ते हैं तो कुछ डॉक्टर्स की टीम भी इन्होंने इकट्ठा कर रखी है, तो वहाँ पर डॉक्टर्स के द्वारा इनकी इलाज, इनका इलाज भी कराया जाएगा। ठीक है, तो ए आई सी एफ, ए आई सी एफ के जो अध्यक्ष हैं संजय कपूर और सचिव हैं भरत सिंह चौहान, रैपिड टेस्ट के चैंपियन कोनेरू हम्पी और विश्वनाथन विश्वनाथन आनंद जी भारत के पहले भारत राजीव गांधी खेल रत्न विजेता और 5 बार के विश्व चैंपियन, ये और भी बहुत सारे लोग मिल करके ये इनिशिएटिव लिए हैं, अपने अपनी तरफ से थोड़ा-थोड़ा योगदान दे रहे हैं। और जो भी स्टाफ, जो भी मेंबर पीड़ित अगर होगा कोविड नाइन्टीन से पॉजिटिव पाया जाएगा या उसका इलाज की ज़रूरत पड़ेगी उसके, तो फिर उनकी हेल्प की जाएगी। क्लियर। ए आई सी एफ के बारे में अगर बात करें, ऑल इंडिया चेस फेडरेशन की, तो दोस्तों इसकी स्थापना हुई उन्नीस सौ इक्यावन में, हेडक्वार्टर है चेन्नई में, अध्यक्ष हैं संजय कपूर और सचिव कौन है, सेक्रेटरी कौन है, भरत सिंह चौहान। क्लियर। तो याद रखना है चेकमेट कोविड पहल किसने शुरू की, ए आई सी एफ ने। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, किस प्रसिद्ध सिंगर को बिलबोर्ड म्यूजिक अवार्ड्स 2021 में आइकॉन अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो अभी हाल ही में दोस्तों एक सिंगर हैं काफ़ी फेमस, पिंक, ये जो आपको इमेज में दिख रही हैं इनका नाम है पिंक। तो इनको बिलबोर्ड म्यूजिक अवार्ड्स 2021 में आइकॉन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। आइकॉन अवार्ड की लिस्ट में अब ये भी शामिल हो गई हैं। इनसे पहले भी कुछ और सिंगर को अवार्ड दिया जा चुका है, जैसे Neil Diamond, Steve Wonder, Prince, Jennifer Lopez, Celine Dion, Cher, Janet Jackson, Janet Jackson, Mariah Carey, Garth Brooks, इन सबको अवार्ड ये मिल चुका है। Icon award, Billboard music award, ये अवार्ड उन कलाकारों को, उन सिंगर्स को दिया जाता है जिन्होंने बिलबोर्ड चार्ट पर सफलता हासिल की है और एक इम्पैक्ट छोड़ा है म्यूजिक इंडस्ट्री में। क्लियर। तो ये प्रसिद्ध सिंगर पिंक को भी अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, देश का पहला ड्राइव इन वैक्सीनेशन सेंटर का अनावरण कहाँ किया गया? तो अभी हाल ही में मुंबई में दोस्तों भारत का पहला ड्राइव इन वैक्सीनेशन सेंटर का अनावरण किया गया है। ये क्या होता है? ड्राइव इन वैक्सीनेशन सेंटर का मतलब ये हुआ दोस्तों कि गाड़ी में जा जाकर वैक्सीनेशन कराया जाएगा। ऐसा वैक्सीनेशन सेंटर जहां पर कारें खड़ी होंगी और कार पर ही जा कर के मरीजों के रोगियों को अगर वैक्सीन देना होगा तो दिया जाएगा। ठीक है, बशर्ते कार को ले जाना होगा उस वैक्सीनेशन सेंटर तक। जैसे फॉर एग्जांपल कोई एक सेंटर बना लिया जाता है तो वहाँ पर लोग गाड़ी में बैठे बैठे ही लाइन लगाए रहेंगे, ऐसे लोग होंगे, ऐसे व्यक्ति होंगे जो वृद्ध हो चुके हैं या जो दिव्यांग हैं, जो चलने फिरने में असमर्थ हैं, गाड़ी से उतरने में और लाइन लगाने में असमर्थ हैं, ऐसे व्यक्तियों को वहीं गाड़ी में ही लाइन लगाए रखना है, गाड़ी में जा जाकर ही वैक्सीन लगा दी जाएगी। तो ड्राइव इन वैक्सीनेशन सेंटर का अनावरण मुंबई में किया गया है। मुंबई में कहाँ पर अभी ये? दादर के कोहिनूर स्क्वायर टावर की पार्किंग में अभी ये शुरू किया गया है और इसका उद्घाटन किया है मुंबई में सांसद हैं एक राहुल सेवाले ने, ठीक है, इन्होंने इसका उद्घाटन किया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सी महारत्न कंपनी शीर्ष सौ मूल्यवान कंपनियों की लिस्ट में शामिल हुई? तो दोस्तों SAIL, steel authority of India limited, ये एक महारत्न कंपनी है और ये टॉप हंड्रेड सबसे मूल्यवान कंपनियों की लिस्ट में अब हो गई है शामिल। सेल, इसने पचास हजार करोड़ का मार्केट कैप गेन कर लिया है, पचास हजार करोड़ से ज़्यादा का मार्केट कैप हो गया है। अभी हाल ही में बीएसई ने, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज ने इसकी घोषणा की है कि इसका मार्केट कैप जो है वो पचपन हज़ार पाँच सौ उनतीस करोड़ रुपए से ज़्यादा हो गया है। कितना? पचपन हज़ार पाँच सौ उनतीस करोड़ रुपए से ज़्यादा का मार्केट कैप हो गया है सेल का, steel authority of India limited का। और इसकी रैंक हो गई है टोटल अठहत्तरवीं, अठहत्तरवें स्थान पर है ये, ठीक है, सेल कंपनी जो है। पहला स्थान किसका है? रिलायंस इंडस्ट्रीज का। सेल के बारे में अगर बात करें तो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौवन को, हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में, चेयरपर्सन है सोमा मंडल। बीएसई के बारे में अगर बात करें बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की, इसकी स्थापना दोस्तों हुई थी अट्ठारह सौ पचहत्तर में, अट्ठारह सौ पचहत्तर में हुई थी। ध्यान रखना है ये भारत की ही नहीं एशिया का भी सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मुंबई में है। चेयरमैन कौन है? विक्रमजीत सेन। कौन है? जस्टिस विक्रमजीत सेन जी हैं इसके चेयरमैन। एमडी और सीईओ कौन है? तो वो हैं आशीष कुमार चौहान जी। क्लियर? अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, हाल ही में किस देश ने फ्रांस से तीस राफेल लाकू लड़ाकू विमान खरीदे? तो अभी हाल ही में दोस्तों मिस्र ने, इजिप्ट एक देश है, इसने फ्रांस से 30 fighter jet Rafale fighter jets खरीदे हुए हैं। राफेल फाइटर जेट किसके द्वारा बनाया गया है बताने की जरूरत नहीं है। डसाल्ट एविएशन दोस्तों फ्रांस की एक मशहूर एविएशन कंपनी है डसाल्ट एविएशन, इसने बनाया है राफेल फाइटर जेट। इससे मिस्र की, इजिप्ट की 30 लड़ाकू विमान की हुई है डील। 2015 में ही दोस्तों 24 लड़ाकू विमान की डील हुई थी, अब कुछ और बढ़ा दिया गया है, 6 और बढ़ा दिया गया और ये डील अब कर दी गई है 30 लड़ाकू विमान की। अच्छा, राफेल फाइटर जेट कितने में ये खरीदेगा? ये 4.8 बिलियन डॉलर में खरीदेगा फ्रांस से। याद होगा दोस्तों फ्रांस से ही भारत की भी डील हुई थी। कब हुई थी? 2016 में। 2016 में 36 राफेल फाइटर जेट की डील की थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने वहां के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रॉन से। ठीक है, तो डसाल्ट एविएशन कंपनी के द्वारा भारत को भी भेजा जा रहा है और काफ़ी राफेल विमान आ चुके हैं, कुछ ही और बाकी हैं। 2021 के अंत तक सभी राफेल लड़ाकू विमान जो हैं, फाइटर जेट जो हैं, वो इंडिया को डिलीवर कर दिए जाएंगे फ्रांस के थ्रू। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है, आईसीसी ने किस पूर्व श्रीलंकाई क्रिकेटर पर 6 साल का प्रतिबंध लगाया?
तो अभी हाल ही में आईसीसी ने, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने दोस्तों नुवान जोएसा पर, नुवान जोएसा पर छः साल का प्रतिबंध लगाया है। नुवान जोएसा ये श्रीलंका के पूर्व क्रिकेटर रह चुके हैं और वहाँ के कोच भी रह चुके हैं, तो इन पर छः वर्षों का बैन लगाया गया है। आईसीसी के भ्रष्टाचार निरोधक एक न्यायाधिकरण है, उसने इनको दोषी पाया है भ्रष्टाचार करते हुए, इनको फिक्सिंग के मामले में दोषी पाया है और इस वजह से इन पर लगा दिया है बैन। 2018 में इनको दोषी पाया गया था तो अस्थायी रूप से लगा दिया गया था, लेकिन अब स्थायी रूप से छः वर्षों का प्रतिबंध लगा दिया गया है क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से। ओके, अच्छा, श्रीलंका के क्रिकेट की बात आई है, अभी एक क्रिकेटर बहुत ही फेमस क्रिकेटर थे थिसारा परेरा, उन्होंने संन्यास की घोषणा की है, तो ये भी आपको याद रखना चाहिए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में किस पूर्व केंद्रीय मंत्री और राष्ट्रीय लोकदल पार्टी के अध्यक्ष का निधन हो गया? तो अभी हाल ही में चौधरी अजीत सिंह जी का निधन हो गया है, जो कि राष्ट्रीय लोकदल पार्टी के अध्यक्ष थे और पूर्व केंद्रीय मंत्री भी रह चुके हैं। इंपॉर्टेंस इसलिए रखते हैं दोस्तों ये क्योंकि चौधरी अजीत सिंह जी जो थे, ये चौधरी चरण सिंह जी जो कि हमारे भारत के पूर्व प्रधानमंत्री रह चुके हैं, इनके पुत्र थे, इनके बेटे थे, तो इनका अभी हाल ही में हो गया है निधन ड्यू टू कोविड नाइन्टीन। कब से कब तक ये केंद्रीय मंत्री थे? तो ये उन्नीस सौ नवासी से, दिसंबर उन्नीस सौ नवासी से नवंबर उन्नीस सौ नब्बे तक केंद्रीय उद्योग मंत्री रहे थे। तब सरकार थी बीपी सिंह जी की, उस टाइम पर बीपी सिंह जी थे प्रधानमंत्री। जैसा कि मैंने आपको बताया चौधरी चरण सिंह जी के ये पुत्र थे जो कि हमारे पूर्व प्रधानमंत्री रह चुके हैं। ओके, तो बस दोस्तों ये तो थे हमारे आज के दिन के टॉप 11 Current Affairs के क्वेश्चंस। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर कर दीजिए। अप्रैल मंथ की वीडियो आ चुकी है, अप्रैल मंथ की वीडियो आज अभी लाइव हो जाएगी 10 बजे, 10 बजे सुबह में ये वीडियो लाइव होगी, आप लोग देखना मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए अप्रैल मंथ की फुल डिटेल Current Affairs की, मंथली Current Affairs की वीडियो, ठीक है। इसके साथ ही ई बुक भी आ चुकी है। ई बुक अगर आप लेना चाहो, अगर आप चाहते हो कि डिटेल इन्फॉर्मेशन पूरा अप्रैल का एक भी क्वेश्चन ना छूटे, डिटेल आप पढ़ सको और रिवीजन भी कर सको एग्जाम टाइम पर, तो आप हमारी ई बुक परचेज कर सकते हो। ई बुक का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको और एप्लीकेशन में भी जाकर के आप डाउनलोड कर सकते हो, परचेज कर सकते हो। MJT ऐप पर जाना है आपको, वहाँ पर सर्च कर लेना है। इसके अलावा आप एस एस सी जी डी का कोर्स आया हुआ है, हिंदी का कोर्स आया हुआ है, उसको भी देख सकते हो वीडियो कोर्स सेक्शन में जाकर के। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे की। आज का आपके लिए पहला क्वेश्चन है, फिक्की की स्थापना कब हुई थी? फिक्की, इसके बारे में आप जो भी पता हो डिटेल में बता दीजिए पूरा। अगला, डब्ल्यू ई एफ की ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स में शीर्ष देश कौन है? तो टॉप पर कौन है, भारत की रैंक क्या है, ये सब आप बता सकते हो। दोनों क्वेश्चंस के बारे में जितना हो सके डिटेल जरूर लिखिएगा। वीडियो आप देख लियो हो, जाओ इसकी क्विज भी सॉल्व कर लो। क्विज कहाँ मिलेगी जी? MJT ऐप पर। वहाँ पर जा करके डिटेल सॉल्यूशन देखना मत भूलना। क्विज सॉल्व करने के बाद आपको डिटेल एक्सप्लेनेशन जरूर देखना है, जिससे आपका रिवीजन हो सके प्रॉपर तरीके से। और इसकी पीडीएफ डिटेल के साथ आपको दी जाएगी टेलीग्राम ग्रुप पर भी।
शाम को टेलीग्राम ग्रुप पर डिटेल पीडीएफ भेजी जाती है, जैसे कि ये पीपीटी मैं आपको बता रहा हूँ, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। तो डिटेल पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हो टेलीग्राम ग्रुप से। MJT education सर्च करना है, MJT Education जा करके सर्च करना है टेलीग्राम पर, ठीक है। तो उस ग्रुप को आपको ज्वाइन कर लेना है, वहाँ से आपको बाकी दिनों के भी पीडीएफ डाउनलोड कर लेना है। तो वीडियो को एंड तक देखने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद, लाइक और शेयर करने के लिए और भी ज़्यादा धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।